Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Defence Point. दोस्तों, इस वीडियो में हम Indian Navy SSR medical assistant exam के लिए जो है एक शॉर्ट मॉक टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जो कि आपके ऑफिशियल सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के ऊपर बेस होगा और इसमें जो है आपको सभी सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और आपका क्या स्कोर रहता है वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है कि जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 है ये कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे, यानी कि समर ओलंपिक्स 2028 कहाँ पर होने वाले हैं। तो ऑप्शंस दिए गए हैं सिडनी, पेरिस, लॉस एंजल्स या फिर कोपेनहेगन। तो देखिए दोस्तों, अभी 2024 में भी जो है ओलंपिक हुए थे और ये कहाँ पर हुए थे, तो ये हुए थे आपके पेरिस में। और जो 2028 के समर ओलंपिक्स होने वाले हैं ये आपके कहाँ पर होंगे, तो ये होंगे आपके लॉस एंजल्स यूएसए में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा लॉस एंजल्स कहाँ पर है, तो लॉस एंजल्स यूएसए में है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो, यहाँ पे क्वेश्चन है आपके लिए कि आधुनिक आवर्त सारणी यानी कि जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है इसके अंदर धातु, उपधातु और अधातु यानी कि मेटल्स, मेटलॉइड्स और नॉन मेटल्स ये जो है कौन से ब्लॉक के अंदर देखने को मिलते हैं। आपके पास ऑप्शंस हैं S block, P block, D block या फिर एफ ब्लॉक। तो देखिए दोस्तों, ये जो धातु, अधातु और उपधातु ये तीनों जो है ये आपको वर्ग नंबर तेरह से लेकर अठारह तक में देखने को मिलते हैं और ये जो है आपके पी ब्लॉक के अंदर पाए जाते हैं। ठीक है, कौन से वर्ग के अंदर, तेरह से लेकर अठारह तक में। ठीक है, और बाकी ब्लॉक्स को लेकर बात करें तो देखिए जो एस ब्लॉक है इसमें आपको केवल वर्ग एक और दो के तत्व देखने को मिलते हैं और जो एफ ब्लॉक होता है इसमें आपके लेंथेनाइड और एक्टिनाइड देखने को मिल जाते हैं। और जो डी ब्लॉक होता है दोस्तों इसके अंदर जो है आपके वर्ग नंबर तीन से लेके बारह तक के तत्व आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, यहाँ पे आपके लिए सवाल है कि किस प्रकार के संक्रमण के लिए जो है एंटीबायोटिक लाभदायक होती है, यानी कि antibiotics are useful for which type of infections. Options हैं केवल बैक्टीरिया से होने वाले के लिए, ऑप्शन बी केवल वायरस से होने वाले के लिए, या फिर ऑप्शन सी जीवाणु और विषाणु यानी कि बैक्टीरिया और वायरस दोनों के लिए, या ऑप्शन डी कि ना तो जीवाणु के लिए और ना ही विषाणु के लिए। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि ये एंटीबायोटिक होता क्या है। हिंदी में इसको प्रतिजैविक भी बोला जाता है। और जो सूक्ष्म जीवरोधी दवाएं होती है यानी कि एंटी माइक्रोबायोलॉजिकल ड्रग्स, उनको जो है आपके एंटीबायोटिक कहा जाता है। ठीक है, और ये ऐसी दवाएं होती है जो जीवाणुओं, कवक और जो प्रोटोजोआ वगैरह होते हैं इनके द्वारा उत्पन्न जो संक्रमण होते हैं उसकी चिकित्सा के लिए यूज में ली जाती है। ठीक है, ये दवाएं जो होती है वो इन जीवों को नष्ट कर देती है और उनके विकास में जो है बाधा उत्पन्न कर देती है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि एंटीबायोटिक क्या होता है। अब मैं अगर आपसे पूछ लूं कि एक एंटीबायोटिक का नाम बताओ, तो देखिए दोस्तों आपको पता है पेनिसिलिन, ठीक है। पेनिसिलिन क्या है? एक एंटीबायोटिक है जिसका आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, कि एंटीबायोटिक जो है केवल आपके बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और कवक इनके लिए जो है यूज में आती है। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर, और यहाँ पर देखिए आपके लिए क्वेश्चन है कि एक वयस्क रंध्र में, ठीक है, एक वयस्क रंध्र में जो है निम्नलिखित में से कौन सा उपस्थित नहीं होता है, यानी कि मैच्योर्ड स्टोमेटा में जो है इनमें से कौन सा एक नहीं पाया जाता। तो देखिए ऑप्शन है कि जीव द्रव्य तंतु, हरित लवक, कोशिका भित्ति या फिर रिक्तिका। तो देखिए रंध्र जिसको इंग्लिश में हम स्टोमेटा भी बोलते हैं, मुख्य रूप से जो है पौधों की पत्तियों की जो बाहरी त्वचा होती है, यानी कि जिसको हम एपिडर्मिस बोलते हैं, उसमें पाए जाने वाले ये छिद्र होते हैं, ठीक है। और एक वयस्क रंध्र में जो है आपको क्लोरोप्लास्ट यानी कि हरित लवक, कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल और रिक्तिका यानी कि वैक्यूलर, ये जो है उपस्थित देखने को मिलते हैं, ठीक है। लेकिन जो आपके जीव द्रव्य तंतु होता है ये इसमें अनुपस्थित होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका option number A. Now question number five, तो देखिए यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया हुआ है कि select the most appropriate option to fill in the blank. देखिए एक आध दो एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं इस टाइप के। तो यहाँ पर जो है आपको फिल इन द ब्लैंक को पूरा करना है। तो आपके पास में सेंटेंस है कि the experience of having climb to the Mount Everest changes you dash. तो देखिए यहाँ पर जो है आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं और इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको चारों ऑप्शंस के मीनिंग पता होना चाहिए, तभी आप जो है इस सेंटेंस को कंप्लीट कर पाएंगे। तो देखिए आपको इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पर इन चारों का पहले मीनिंग समझते हैं। तो रेयरली मतलब क्या होता है? रेयरली मतलब शायद कभी कभार, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हैं शायद कभी। और रेगुलरली मतलब क्या होता है? रेगुलरली मतलब नियमित रूप से, ठीक है, यानी कि कोई चीज जो है आप रेगुलर करते हो उसके लिए बोलते हैं हम रेगुलरली, ठीक है। और फ्रीक्वेंटली क्या होता है? फ्रीक्वेंटली बोलते हैं बार बार के लिए, ठीक है, कोई चीज बार बार करना उसके लिए हम बोलते हैं आपके फ्रीक्वेंटली। और वहीं अगर कंप्लीटली देखें तो कंप्लीटली यानी कि क्या होता है? पूर्णतः, ठीक है, या फिर पूरी तरीके से। तो यहाँ पर देखिए आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, the experience of having climb to the Mount Everest changes you completely, ठीक है ना। चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित विकल्पों में से जो है वो शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। यहाँ पर आपको एक वर्ड दिया हुआ है मर्चेंटाइल, ठीक है। तो ये जो मर्चेंटाइल वर्ड है, ठीक है, ये दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता, वो आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों इसमें देखिए आप यहाँ पर आपको यू दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन आप अगर देखेंगे तो मर्चेंटाइल में जो है आपको कहीं पर भी यू देखने को नहीं मिलता, ठीक है। तो इस कारण से जो है आपके ये ऑप्शन नंबर ए वाला नहीं हो पाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आपको यहाँ पे सवाल दिया गया है कि निम्नलिखित में से जो है किस भारतीय राज्य की सीमा जो है म्यांमार के साथ में नहीं लगती है। तो ऐसा कौन सा राज्य है भारत का जिसकी आपके बॉर्डर लाइन जो है या फिर बाउंड्री जो है म्यांमार के साथ नहीं लगती। तो देखिए म्यांमार की सीमा पर लगने वाले जो भारतीय राज्य हैं वो कौन कौन से हो जाएंगे, एक तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है, दूसरा जो है आपका नागालैंड हो जाएगा, ठीक है, उसके अलावा जो है आपका मणिपुर हो जाएगा और एक और है मिजोरम, ठीक है, ये भी आप याद रख लीजिएगा मिजोरम। लेकिन असम जो है ये नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा। वहीं दोस्तों आपको अगर बांग्लादेश के लिए पूछ लिया जाए तो ठीक है, तो बांग्लादेश के लिए अगर पूछ लिया जाए कि बांग्लादेश की सीमा जो है कौन कौन से राज्यों के साथ में लगती है, तो आप याद रखेंगे वेस्ट बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है, ये जो आपके स्टेट्स हैं ये बांग्लादेश की सीमा को स्पर्श करते हैं। Now question number eight, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपके पास में कि दो निकायों के मध्य ऊष्मा के प्रवाह की दिशा जो है वो निम्नलिखित में से किसके ऊपर निर्भर करती है। The direction of heat flow between two body depends on which of the following. Option है आपके पास में विशिष्ट ऊष्मा के ऊपर, गुप्त ऊष्मा के ऊपर, उनके ताप पर, या फिर उनका जो एरिया होता है उसके ऊपर, ठीक है। तो सिंपली समझिए ऊष्मा क्या है, एक प्रकार की ऊर्जा ही तो होती है जिसमें विभिन्न प्रकार के कार्य संपादित करने की क्षमता होती है, ठीक है। और दो निकायों के मध्य जो है ऊष्मा के प्रवाह की जो दिशा होती है ना, ये उसके टेम्परेचर्स जो होते हैं यानी कि जो ताप होगा, ठीक है, उसके ऊपर निर्भर करती है। तभी तो आप लोग देखते हैं कि जो उच्च ताप से जो है निम्न ताप की ओर उसका फ्लो होता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ रहा हो और चीजें आपको समझ में आ रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करिएगा, जिससे कि हमारा मोटिवेशन काफी ज्यादा बढ़ता है। और एक चीज आपको और बता दूं कि Telegram ग्रुप को आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्योंकि इसकी जो पीडीएफ है क्वेश्चंस की ये आपको Telegram पर ही मिलेगी। इसके अलावा जो नोट्स और डेली क्विज है वो भी आपको Telegram ग्रुप के अंदर ही देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन जो है तार के प्रतिरोध पर प्रभाव डालता है। ये देखिए बेसिक सा क्वेश्चन है जो कि आपके नेवी एसएसआर में काफी बार जो है पूछा गया है, ठीक है। तो किसी पदार्थ का वो गुण जिसके कारण वो जो है धारा के प्रवाह में जो है एक रुकावट उत्पन्न करता हो या फिर आप बोल सकते हैं अवरोध उत्पन्न करता हो, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध। और किसी चालक का जो प्रतिरोध है वो आपके निम्न बातों पर निर्भर करता है, जैसे कि चालक की प्रतिरोधकता हो गया, चालक की लंबाई हो गया, ठीक है, और चालक के जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हो गया और चालक के ताप पर भी। तो ये सारे जो विकल्प हैं यहाँ पर सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टेन। ये एक रीजनिंग का बेसिक क्वेश्चन है, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपके एक आध दो एक आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है कि दी गई उत्तर आकृतियों में से उस आकृति का चुनाव कीजिए जिसमें प्रश्न आकृति निहित है। यानी कि ये जो आपको शेप देखने को मिल रहा है जिसमें मैंने एक्स लिखा है, ये शेप जो है आपको इन ऑप्शंस में यानी कि ए बी सी डी में जो है कहां पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दोस्तों काफी सिंपल सा शेप है जो कि आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। मैं इसको यहाँ पे मार्क भी कर देता हूँ, तो आप देख पा रहे हैं कि ये जो है आपको ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल रहा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C. Now question number eleven, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, यानी कि जो गलत वर्ड दिया हुआ है यहाँ पर चारों ऑप्शंस में से वो कौन सा है, इसका आपको चुनाव करना है। इस टाइप का क्वेश्चन आपको जरूर से देखने को मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है आपके ऑप्शंस जो हैं उनको देखिएगा। एडजेक्सेंट आपको पहला ऑप्शन दिया हुआ है, जिसका मतलब क्या होता है दोस्तों, इसका मतलब होता है आपके बगल वाला, यानी कि जो कोई पास में हो उसके लिए बोला जाता है ये, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूं बगल वाला, आप लोग भी इसको नोट कर लीजिएगा, मीनिंग काफी ज्यादा जरूरी होते हैं। एकॉम्प्लिश यानी कि क्या होता है, एकॉम्प्लिश यानी कि किसी चीज को कंप्लीट करना या फिर आप बोल सकते हैं पूरा करना, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लीजिए पूरा करना। अब देखिए यहाँ पर आपके एल्यूर का मतलब क्या होता है, एल्यूर मतलब होता है दोस्तों आपके आ, किसी को मतलब एक तरीके से लोभ देना या फिर उसको लुभाना, ठीक है। लुभाना लिख लीजिए यहाँ पर, लुभाना, किसी को लुभाना। और यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर सी, इसमें जो आपको एग्रीगेट वर्ड दिया हुआ है ना, ये एग्रीगेट वर्ड जो है गलत दिया हुआ है, ठीक है। तो ये इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड हो जाएगा, क्योंकि एग्रीगेट के अंदर जो है आपके A double G R E G A T E होता है, ठीक है, यानी कि जी जो है यहाँ पर शुरू में डबल आएगा। तो एग्रीगेट का मतलब क्या होता है दोस्तों, एग्रीगेट मतलब होता है आपके जोड़ना।
ठीक है, चलिए now question number 12। और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि टीकाकरण की अवधारणा यानी कि जो वैक्सीनेशन है ये सर्वप्रथम जो है किसके द्वारा विकसित किया गया था। ऑप्शंस हैं Louis Pasteur, Edward Jenner, Karl Landsteiner या फिर जोसेफ मेस्टर। तो देखिए टीकाकरण की अवधारणा जो है सर्वप्रथम एडवर्ड जेनर के द्वारा विकसित की गई थी और कब हुई थी तो ये शायद लगभग, अ, सत्रह सौ छियानवे यानी कि 1796 के आसपास में हुई थी, जब वो उस टाइम पे चेचक जो है काफी ज्यादा फैल गया था। ठीक है, तो चेचक के टीके का जो है इन्होंने ये जो है बनाया था। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर हो जाएगा option number B, Edward Jenner. और इन्होंने कौन सी वैक्सीनेशन बनाई थी तो चेचक का टीका, याद रखिएगा। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि चेचक का टीका किसने विकसित किया था, तो याद रखेंगे स्मॉल पॉक्स जो है ये आपके एडवर्ड जेनर के द्वारा विकसित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बांग्लादेश का जो राष्ट्रगान है अमार सोनार बांग्ला, ठीक है, ये जो है किसके द्वारा रचित था। ऑप्शन है द्विजेंद्रनाथ टैगोर, अवनींद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर देवेंद्रनाथ टैगोर। तो देखिए बांग्लादेश को जो राष्ट्रगान है अमार सोनार बांग्ला, इसकी भी रचना जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 1906 में जो है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा बंगाल विभाजन के समय पर जो है इसकी रचना की गई थी। कब हुआ था? 1906 में जो है अमार सोनार बांग्ला की जो है इसकी रचना की गई थी। और बाद में जब बांग्लादेश बना 1972 में, कब बना बांग्लादेश याद रखिएगा 1972 में, तो इन्होंने जो है अमार सोनार बांग्ला की कुछ लाइनों को जो है अपना राष्ट्रगान बना लिया। और रविंद्रनाथ टैगोर एकमात्र ऐसे इंसान थे जिन्होंने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा था, ठीक है ना। चलिए now question number 14, और यहाँ पर देखिए आपको सिनोनियम बताना है एक्यूरेट वर्ड के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि एक्यूरेट का मतलब क्या होता है। एक्यूरेट मतलब कोई चीज एग्जैक्ट होना या फिर करेक्ट होना, ठीक है। तो आप एक तरीके से बोलते हैं कि यथार्थ होना या फिर सही होना, ठीक है। तो इसका मीनिंग भी आप लिख लीजिएगा। अब देखिए इन चारों ऑप्शंस को अगर देखें तो रियल का मतलब क्या होता है? रियल मतलब वास्तविक, सिंसियर यानी कि क्या होता है? सिंसियर यानी कि ईमानदार, ठीक है। तो जो हार्ड है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूं ईमानदार। और उसी तरीके से आपके प्रीसाइज मतलब क्या होता है? प्रीसाइज यानी कि होता है आपके एक तरीके से स्पष्ट, ठीक है ना। तो स्पष्ट या सही बोलते हैं इसके लिए भी। तो प्रीसाइज वैसे इसका सही आंसर भी हो जाएगा, क्योंकि प्रीसाइज का मतलब भी एक तरीके से आपके एक्यूरेट होता है, ठीक है, और क्लियर होता है, ये भी आप बोल सकते हैं। और जेन्युइन यानी कि क्या होता है? जेन्युइन यानी कि असली, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा इस सवाल के लिए option number C. Next question देखिएगा, तो यहाँ पर जो है आपको बोला गया है कि select the correct indirect form of the given sentence. तो यहाँ पर जो है आपके डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन है और आपके सिलेबस में डेफिनेटली दिया हुआ है और एग्जाम में आपको 100% क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो देखिए क्या है सेंटेंस कि Mahesh said to the interviewer, sir I was in charge of the production unit at my previous office. ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अगर देखें तो रिपोर्टिंग वर्ब में आए हुए सेड को जो है सबसे पहले हम जो है क्या करते हैं, रिपोर्टेड स्पीच के सेंटेंस के अकॉर्डिंग जो है चेंज करते हैं। और क्योंकि सेंटेंस जो है वो एसर्टिव सेंटेंस है तो इसलिए दैट का यूज तो हम करेंगे ही करेंगे। ठीक है, उसके बाद जो है देखिए रिपोर्टेड स्पीच जो है वो पास्ट टेंस का ऑक्सिलरी वर्ब जो है आपको इसमें यहाँ पर वाज देखने को मिल रहा है। ठीक है ना, तो इस कारण से जो है इनडायरेक्ट में जब इसको बदलेंगे तो हैड बीन आ जाएगा। ठीक है, तो हैड बीन भी आना चाहिए, दैट भी आना चाहिए। ठीक है, और दैट को यूज में लेते हैं ना, हाँ दैट भी आ गया। ठीक है, और उसी तरीके से आपका ये सिर्फ ऑप्शन नंबर डी वाला ही जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको हैड बीन देखने को मिल रहा है और हैड बीन तो आपके यूज में आएगा ही क्योंकि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का ऑक्सिलरी वर्ब था। ठीक है, चलिए, और दोस्तों अगर आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट नहीं आते हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, इसके ऊपर मैं जो एक प्रॉपर वीडियो बता दूंगा शॉर्ट में, जिससे कि आपको ये पूरा टॉपिक जो है समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे जो है आपको सवाल दिया हुआ है कि प्रकाश का जो कौन सा गुण है जो दर्शाता है कि वो एक अनुप्रस्थ तरंग है। Which property of light shows it is a transverse wave. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ध्रुवीकरण यानी कि पोलराइजेशन। अब ये पोलराइजेशन क्या है, तो अनुप्रस्थ प्रकाश तरंग जो है एक से अधिक अवस्था में कंपन पैदा करती है और इन कंपनों को जो है एक अवस्था में सीमित करने के लिए ध्रुवीकरण किया जाता है। ठीक है, वहीं अगर बाकी ऑप्शंस को देखें तो देखिए यहाँ पर जो है आपके व्यतिकरण क्या होता है, यानी कि इंटरफेरेंस क्या होता है, तो इंटरफेरेंस होता है किन्हीं दो तरंगों के बीच में होने वाली घटना। ठीक है, विवर्तन क्या होता है, तो विवर्तन होता है जब प्रकाश व ध्वनि तरंगें किसी अवरोध से टकराती है तो वो अवरोध के कारण जो है मतलब कि उनके जो किनारे होते हैं ना उनसे थोड़ी सी मुड़ जाती है। ठीक है ना, तो ये जो मुड़ने वाली जो घटना होती है ना इसी को विवर्तन बोलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया हुआ है कि मूत्र में जो है बाइल का परीक्षण जो है ये किससे करते हैं। ठीक है, तो ऑप्शंस हैं हे परीक्षण, बेनेडिक्ट परीक्षण, फेलिंग परीक्षण या फिर कोल्ड परीक्षण। तो यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए हे परीक्षण जो होता है ये मूत्र में जो है बाइल का परीक्षण के लिए किया जाता है। ठीक है, और बेनेडिक्ट और फेलिंग जो होता है ना, ये जो बेनेडिक्ट और फेलिंग परीक्षण है ये जो आपके जो मतलब यूरिन होता है ना, यूरिन में जो आपके शुगर होता है, शुगर की टेस्टिंग के लिए होता है, ये याद रखिएगा, यूरिन में जो है शुगर की टेस्टिंग के लिए जो है होते हैं बेनेडिक्ट और फेलिंग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 जो कि आपको दिया गया है कि डॉट्स नामक इलाज जो है किस बीमारी के लिए किया जाता है, पोलियो, एड्स, हेपेटाइटिस या फिर ट्यूबरक्लोसिस यानी कि क्षय रोग। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, टीबी या फिर क्षय रोग। देखिए दोस्तों, डोट्स का प्रयोग जो है ये आपके ट्यूबरक्लोसिस में किया जाता है और डोट शब्द का जो उपयोग है ना ये प्रत्यक्ष प्रक्षेपित थेरेपी के लिए किया जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है directly object treatment short course, ठीक है। और 1998 में जो है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो है ये आपके शायद बनाया गया था उस प्रोग्राम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर एक रीजनिंग का है जो कि आपके कोडिंग डिकोडिंग का है, आपके सिलेबस में जो है टॉपिक दिया हुआ है। तो बेसिक सा क्वेश्चन है, देखिए क्या बोला जा रहा है। यदि किसी विशेष भाषा में फ्लावर को जो है इस तरीके से लिखा जाता हो तो उसी भाषा में जो है आपके नॉर्मल वर्ड को किस तरीके से लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले लिख लेते हैं फ्लावर को F L O W E R, और इसको कैसे लिखा जा रहा है, तो इसको लिखा जा रहा है H L Q W G और आर। अगर आपको बेसिक रीजनिंग आती है तो आप समझ गए होंगे कि इसमें क्या हो रहा है। तो देखिए एफ जो है अल्फाबेट में छह नंबर पे आता है और एच जो है अल्फाबेट में आठ नंबर पे आता है, यानी कि यहाँ पे प्लस का टू हुआ है। फिर एल को जो है एज it is लिखा गया है, यानी कि यहाँ पे कुछ भी प्लस नहीं हुआ है। फिर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए ओ पंद्रह नंबर पे आता है और क्यू सत्रह नंबर पे आता है, तो यहाँ पे भी प्लस टू हुआ है। फिर जो है डब्ल्यू को एज it is लिखा गया है, ई पांच नंबर पे आता है और जी सात नंबर पे, यानी कि यहाँ भी प्लस का टू हुआ है, ठीक है। और उसी तरीके से आर को जो है यहाँ पर एज it is लिखा गया है। तो देखिए एन में भी यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन में भी जो है हम प्लस का टू कर देंगे तो पी आ जाएगा, ठीक है। और पी से जो है एकमात्र ऑप्शन नंबर बी वाला शुरू हो रहा है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। फिर देखिए ओ को एज it is लिखा गया है, आर में हम प्लस का दो करेंगे तो टी आ जाएगा, तो यहाँ पे टी भी दिया हुआ है। फिर एम एज it is आ जाएगा, फिर ए में जो है प्लस का दो करेंगे तो सी आ जाएगा, और फिर एल को एज it is दिया गया है। I hope समझ में आया होगा आपको क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो कि आज के इस वीडियो सीरीज का लास्ट क्वेश्चन भी है, क्योंकि ये एक शॉर्ट मॉक टेस्ट था और अगर आपकी ज्यादा रिक्वेस्ट आती है, अगर आपको टॉपिक समझ आ रहे हैं और आपकी डिमांड आती है, तो हम एक पूरा मॉक टेस्ट भी जो है कवर करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है कि किरचॉफ के प्रथम तथा द्वितीय नियम जो है ये किस पर आधारित है। ऑप्शन दिए गए हैं धारा और ऊर्जा संरक्षण नियमों पर, ऑप्शन बी आवेश और ऊर्जा संरक्षण नियमों पर, ऑप्शन सी द्रव्यमान और आवेश संरक्षण नियमों पर, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए किरचॉफ का जो पहला नियम है ये आपके आवेश संरक्षण पर आधारित है, ठीक है, और जो दूसरा है ये ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। तो पहला हो जाएगा आवेश पर और दूसरा हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण पर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
अब दोस्तों एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है क्वेश्चन फॉर you series में, तो इसका राइट आंसर क्या होगा ये आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में बताना है। तो आपके लिए सवाल है कि शरीर का जो है सबसे कठोर भाग इन ऑप्शंस में से कौन सा है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं हड्डियां, दांतों का जो इनेमल होता है वो, ऑप्शन सी खोपड़ी, या फिर ऑप्शन डी मेरु रज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड। तो जो भी इसका राइट आंसर है वो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो इसको सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।